नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Jammu Links News में और मैं हूं विशाल शर्मा। Rajouri में एक असिस्टेंट कमिश्नर पंचायत जिनका नाम अब्दुल राशिद कोहली है और JKAS अधिकारी हैं, इन्हें सस्पेंड किया गया है और suspension की वजह है कि इन्होंने रिलीजियस सेंटिमेंट को हर्ट किया है। अगर इस पूरी खबर को थोड़ा और विस्तार से बताऊं तो इन्होंने एंटी हिंदू जो रिमार्क्स हैं वो दिए हैं और ऐसा उन्होंने उस वक्त किया जब वो एक रेस्टोरेंट में अपने बाकी अधिकारियों के साथ खाना खा रहे थे और ऑर्डर को लेकर, यानी कि जिस वक्त वहां पर मील्स ऑर्डर किए गए तो एक हिंदू अधिकारी ने नॉनवेज ऑर्डर नहीं किया, जिस पर इन केएस अधिकारी अब्दुल रशीद कोहली जो कि असिस्टेंट कमिश्नर पंचायत हैं, इन्होंने उस दूसरे अधिकारी से यह कहा कि वो नॉनवेज क्यों ऑर्डर नहीं करते हैं और जब उस अधिकारी ने कहा कि वो हिंदू हैं और नॉनवेज नहीं खाएंगे तो इस पर बहुत ही गलत तरीके से टिप्पणी जो है वो अब्दुल रशीद कोहली ने की और उनसे ये तक कह दिया कि यदि वो नॉनवेज खाएंगे तो उन्हें जो है वो वो बिल्कुल पवित्र हो जाएंगे, उन्हें जो है वो मतलब बहुत सी ऐसी ऑब्जेक्शनेबल बातें की हैं जो शायद यहाँ पर बताना सही नहीं है और कहीं ना कहीं मोटिवेट किया उन्हें वहां पर कि वो कन्वर्ट हो जाएं। तो ये बातें जो थी ये उन्हें बहुत बुरी लगी, उन्हें बहुत चुभी ये बातें, कहीं ना कहीं उनकी धार्मिक भावनाएं जो थी वो आहत हुई और इसमें इन्होंने ये जो JKAS अधिकारी हैं इन्होंने वेदों का भी बीच में कहीं पर जिक्र किया और ये कहा कि आप उन्हें पढ़िए, आप वहां से कन्वर्ट हो सकते हैं। यानी कि कुल मिलाकर ये पूरा वहां पर जो माजरा था ये उन्होंने एंटी हिंदू रिमार्क्स वहां पर दिए अब्दुल रशीद कोहली ने और इस अधिकारी को जो है बहुत ज्यादा ये कहें कि इनकी धार्मिक भावनाओं को आहत किया गया क्योंकि इन्होंने जो है वो नॉन वेज ऑर्डर नहीं किया था। इस अधिक इस जो पीड़ित है जिसके साथ ये पूरा वाक्य हुआ उसने यहां तक लिखा कि उनके साथ और भी चार अधिकारी थे लेकिन वो सभी चुप रहे, उनमें से किसी ने कुछ नहीं कहा क्योंकि ये कोहली जो है ये सीनियर थे और जब इस इस शिकायतकर्ता ने उनकी इस टिप्पणी का विरोध किया तो सीनियर होने के नाते उन्होंने नौकरी से निकाले जाने का भी जो है वो उन्हें वहां पर धमकी वहां पर दी और उसके बाद इस जो ये शख्स था जिसके साथ ये पूरा वाक्य हुआ उसने जो है वो कंप्लेंट वहां पर फाइल की और कंप्लेंट फाइल होने के बाद आज डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट Rajouri ने जो है एक आदेश जारी किया है जिसमें उन्होंने साफ लिखा है कि hurting of religious sentiment by Shri Abdul Rashid Kohli JKAS assistant commissioner panchayat, और उसमें यह लिखा गया है कि उन्हें जो है वो सस्पेंड किया जाता है। ACP is hereby place under suspension with immediate effect. ये बहुत जरूरी था कि इस प्रकार की कार्रवाई हो, लेकिन केवल suspension इस मसले का हल नहीं है। फर्दर एक committee headed by Mister Pawan Parihar ADDC Rajouri shall inquire into the matter and report within a period of 15 days. तो 15 दिनों के अंदर ये जो कमेटी का गठन किया गया है, ये इस मामले में रिपोर्ट भी सबमिट करेगी। लेकिन ये मामला केवल एक केस तक सीमित नहीं है। अगर कोई अधिकारी जो कि JKAS है और अपने जूनियर्स के साथ, सबॉर्डिनेट के साथ इस प्रकार से व्यवहार करता है, तो वाकई में इस पूरे मामले को काफी गंभीरता से लेने की जरूरत है कि कैसे एक समुदाय को लेकर एक दूसरा अधिकारी जो कि एक पद पर बैठा हुआ है वो इस प्रकार की टिप्पणी कर सकता है और अपने पद का वो कितना दुरुपयोग करता होगा, किस प्रकार से जो है वो आपसी भाईचारे को खराब करने का काम करता होगा, जबकि सरकारी पद पर बैठा हुआ अधिकारी जो है वो आपसी भाईचारा और शांति बनाए रखने के लिए बाध्य होता है। लेकिन इस प्रकार की टिप्पणियों से जो है वो कानून व्यवस्था और शांति दोनों को संकट होता है, दोनों को खतरा होता है और इसीलिए शायद इनका suspension जो है वो किया गया है। और ये पूरा वाक्य दरअसल एक रेस्टोरेंट है जिसका नाम भी मेंशन है, ब्लू मून रेस्टोरेंट है, जहां पर ये चार लोग जो थे ये वहां पर खाना खाने के लिए गए थे। और इसमें देखिए ये साफ लिखा गया है, this conduct of the officer is not only a violation of the services service conduct rule but also an issue of hurting religious sentiment of other community and has the potential of creating law and order problem within the district. तो इस पूरे वाक्य से, इस पूरी जो उनकी ये हरकत है, इससे जो है ये लॉ एंड ऑर्डर की समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। तो एक ऐसा अधिकारी जो कि एक बड़े पद पर है, JKAS है और अपने साथियों के साथ भोजन करने के लिए गया है, वहां पर वो इस प्रकार का अगर व्यवहार करता है तो कार्रवाई बनती है और कार्रवाई जो है सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि अगर इसी प्रकार की हरकत कोई एक सामान्य व्यक्ति करे, कोई एक सामान्य व्यक्ति इस प्रकार का बयानबाजी करे या फिर किसी की धार्मिक भावनाओं को चोट पहुंचाए, तो उस पर जो है वो किस प्रकार की कार्रवाई होती है, वैसी ही कठोर कार्रवाई होनी चाहिए ताकि तमाम अधिकारी जो इस समय पदों पर बैठे हैं, वो बेशक हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई है, वो दूसरे धर्मों का आदर करना सीखे, आपसी भाईचारा बढ़ाना सीखे और जिस काम के लिए उन्हें वो पद दिया गया है, जिस काम का वो वेतन सरकार से लेते हैं, उसी काम में वो अपनी रुचि रखें, ना कि वहां पर जाकर धार्मिक प्रोपोगंडा फैलाने की कोशिश करें, वहां पर जाकर इस प्रकार की बातें करें जिससे कि दूसरे लोगों को चोट पहुंचे, उनकी धार्मिक भावनाएं आहत हो। तो फिलहाल इन्हें सस्पेंड जो है ये किया गया है। अब देखना ये होगा कि इस मामले में इंक्वायरी कमेटी क्या रिपोर्ट सबमिट करती है और अंततः इन पर क्या कार्रवाई होती है। आप देखते रहिए Jammu Links News. नमस्कार।